जय हिंद फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। मेरे साथियों, कुछ विशेष कारण से मुझे पॉलिटिकल की क्लास में आज नहीं ले पा रहा हूं और बहुत सारे स्टूडेंट का, बहुत सारे बच्चों का ये कमेंट आ रहा था कि GDS का जो रिजल्ट है, GDS result को लेके बहुत सारी बातें आप लोगों के मन में थी और मैं काफ़ी दिन से सबके कमेंट का लगभग रिप्लाई दे रहा था और कुछ लोगों का नहीं दे पाया, तो इसके लिए मैं क्षमा चाहूँगा। ये देखिए, कल जब GDS का रिजल्ट यानी फिफ्थ लिस्ट आपकी आई थी जो GDS की है, देखिए जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, तो ऐसा नहीं है कि मैं आपसे कोई फेक बात करता हूं या कोई झूठ बात करता हूं। मेरे साथियों देखिए क्या है कि जब मुझे समझ में आया कि ये चीज़ें कहीं ना कहीं बहुत एक हद पे गलत हैं, एक आवाज़ उठाने की मुझे लग रहा था कि एक आवश्यकता है, लेकिन इसमें देखिए हो क्या रहा है कि जैसे फेक नंबर वाले बहुत एक्स्ट्रा थे, तो अब देखिए 5 लिस्ट तक यानी पांचवी लिस्ट आपकी आ गई और इस लिस्ट तक साथियों इसमें क्या किया गया है खेल कि अभी तक मोस्टली 90 से एबव ही लोग चल रहे हैं और 93% यही आपकी कट ऑफ रही है अब की बार असम में। ठीक है, अब की बार असम में अगर आप देखें तो इसमें थोड़ा सा क्या है कि मेरिट गिरी है, यानी कि यहाँ कितनी गिर गई है आपकी 87 है, 85 है और मतलब 80 एबव ही है, 80 एबव ही है जो कट ऑफ इन लोगों की आई है। लेकिन देखिए मेरे साथियों, मैं आपको बता दूं कि इसमें थोड़ा सा ये लोग खेल ये कर लिए थे कि जितने लोग अभी छट रहे थे उसमें से भी तो फेक नंबर वाले थे, उसमें से भी फेक नंबर वाले थे। अब ये कह दें कि भाई कितनी लिस्ट आएगी, देखिए अगर हम लिस्ट की बात करें साथियों तो इसमें एक संभावना बन रही है, मैंने कहा था कि 7 लिस्ट तक जारी होगी आपकी, लेकिन इसमें से थोड़ा एक छोटा सा गेम ये हो गया है कि 12,000 आपका इन्होंने क्या किया है कि 12,824 पद ये GDS का फिर निकाल दिए। अब बताइए, अभी आपने ये भर्ती कंप्लीट नहीं की तब तक ये भर्ती फिर कहाँ से आ गई आपकी? आप नए तरीके से फॉर्म फिलअप होने लगे, फिर वही सिस्टम आ जाएगा। इसमें देखिए जब तक क्या है कि एक कोई स्कैनिंग का कोई इंस्ट्रूमेंट ये नहीं लगाएंगे कि मार्कशीट जब तक स्कैन नहीं होगी तब तक देखिए साथी हो क्या रहा है। मैंने हेड ऑफिस में भी, हेडक्वार्टर में भी जब पड़ताल की तो मुझे यही पता चला कि कहीं ना कहीं ये सिस्टम में लोग क्या कर ले रहे हैं कि अपना जुगाड़ दुगाड़ कहीं ना कहीं एक अपना लगा ले रहे हैं। ये लोग सोच रहे हैं कि जैसे इन्होंने इनका 98% है, 98% इनका नंबर, अब इन्होंने क्या किया कि 98% डाल दिया, मतलब ये इमेजिनेट करके अपने हिसाब से इन्होंने नंबर डाल दिया तो भैया ये नंबर हमारा पड़ गया। इनका वर्चुअलिटी में 73% है। अब ये क्या कर रहे हैं, डीवी कराने जा रहे हैं, डीवी कराने जा रहे हैं। लेकिन इसमें कहीं ना कहीं ये बात सामने निकल के आई है कि कहीं ना कहीं जब उन्हीं को तो अप्रूव करना है जो वहाँ पे हैं, उन्हीं को तो अप्रूव करना है डीवी में कि नहीं नहीं ये ऐसी बात है। अब वहाँ पे देखिए कई जगह ये बातें समझ में आई है, जब पड़ताल किया गया तो पता चला कि किन्हीं लोगों से मतलब अपना कोई, देखिए बहुत सारे लोग हैं, अगर नौकरी मिल रही है कुछ साल भी कर लिए तो उनके लिए बहुत उनको लगेगा, ठीक है। लेकिन जैसे कि इसमें जब एक चांस बन रही है ना कि आप 5 साल तक तो भाई वहाँ पे घूमते रह जाएंगे 10,000 पे, 10-12 हज़ार पे, लेकिन 5 साल के बाद इसमें क्या है, एक डिपार्टमेंटल एग्जाम होगा। जब डिपार्टमेंटल साथियों एग्जाम होगा तो इसमें आपको परमानेंट नौकरी की एक चांस बन जाएगी, आपको घूमना नहीं पड़ेगा चिट्ठी लेकर दरवाजे दरवाजे पे। तो इसमें एक नौकरी पाने का एक आसान तरीका है। लेकिन इसमें भी इतनी ज़्यादा देखिए क्या है ना कि भीड़ हो चुकी है और इसके बावजूद फेक नंबर वाले बहुत एक्स्ट्रा हैं। तो इसलिए हम एक बात आपसे बता दें कि लिस्ट 7 लिस्ट तक आनी है। और एक खुशखबरी अगर समझिए तो मेरे हिसाब से लग रहा है कि ये बढ़ भी सकती है, क्योंकि फेक नंबर वाले एक्स्ट्रा निकल रहे हैं। जब ये फेक नंबर वाले निकलेंगे तो लिस्ट ये 7 लिस्ट से भी ज़्यादा मतलब बढ़ सकता है। यानी कि 7 लिस्ट मैंने बात किया था कि 7 लिस्ट तक ये जारी होगा, ये वाला जो अब की बार का था, ठीक है, ये भर्ती 7 लिस्ट जारी करेगी। लेकिन अब क्या है, ये मुझे उम्मीद लग रही है कि इतने फेक नंबर वाले हैं, आधा तो डीवी कराने नहीं पहुंचे हैं साथियों। लेकिन कहीं ना कहीं घपलेबाजी के चक्कर में जहां अगर आदमी को लग रहा है कि हम सेटिंग कर सकते हैं तो वहां पे अपना फर्जी लेके घुस जा रहे हैं। तो ये सिस्टम है, जब तक ये रुकेगा नहीं तब तक मामला उसमें आगे कैसे बढ़ेगा। लेकिन जो ऑनेस्टली जिन्होंने भरा है, जिनका मान लीजिए 80% है, अब 80% वाले बेचारे ये अटके पड़े हैं, इनको नीड है। अगर इन्होंने ईमानदारी से नंबर लेके आया है तो उन्हें नौकरी की क्या है, नीड है। जब तक वो कंप्लीट नहीं कर पाएंगे तो वो बताइए सही लोगों को मिल नहीं रही है, है ना। फेक नंबर वाले वहाँ पे अपना जगह बना लिए हैं। ये बहुत गलत बात है, इसका विरोध होना चाहिए और इसका विरोध होके ही रहेगा। लेकिन इसमें एक नया खेला ये कर दिए हैं कि 12,824 पद इसमें और आ गया है। ये थोड़ी सा नया सिस्टम है ना कि अब भाई आप ये पूरी भर्ती तो कभी कंप्लीट करा लेते, तब तक उसमें नया पद डाल दिए, ठीक। तो देखिए घबराइएगा मत, जिसका कम नंबर है नेक्स्ट वाले में अप्लाई कर ही देंगे। लेकिन लिस्ट अभी आपकी 2-3 मेरे हिसाब से 7 लिस्ट से तो एबव अभी बढ़ेगा, क्योंकि 7 लिस्ट मैंने पहले भी कहा था, लेकिन 8 या 9 की चांस बन रही है साथियों, क्योंकि फेक नंबर वाले बहुत एक्स्ट्रा हैं। तो ये जानकारी आपके लिए बहुत बड़ी खबर रही है। मैं GDS को लेके बहुत सारी बातें मैं कहने वाला था, तो मैं आपको बता दूं कि जो जिनका थोड़ा कम नंबर है, जैसे मान लीजिए 80% जो एबव हैं, 80% एबव जो लोग हैं, जैसे 80% या 85% जो लोग हैं, उनका देखिए क्या है कि लास्ट तक हो सकता है कहीं ना कहीं चांस उनका बन रहा है। जैसे SC category है आपकी, SC category है, ST category है, और उसके बाद से PWD वाला है वो भी, फिर आपका EWS है, तो इन लोगों के लिए थोड़ा सा तो चांस बन ही रहा है। तो हौसला और हिम्मत मत हारिएगा। नौकरी, ये नौकरी आपकी कोई जीवन नहीं होती है। अब यहाँ पे देखिए क्या है, आपको लग रहा है कि बहुत बड़ी पोस्ट है, नहीं, बहुत बड़ी पोस्ट नहीं, एक जीने का एक आपको माध्यम मिलता है नौकरी, यही आपका है। आपके देखिए लाइफ बहुत बड़ी है, चीज़ें भी बहुत बड़ी हैं, दुनिया भी बहुत बड़ी है, लेकिन आपको इसी को लेकर के बैठना नहीं है कि हम इसी के भरोसे बैठ गए। देखिए जीवन में तमाम काम है, ऐसा नहीं कि आप यही करके बहुत पैसा कमा, आपको बहुत सही है आप यही करके ही पैसा कमा पाओगे, ऐसा कुछ नहीं है। आपको बहुत सारे मार्ग हैं, बहुत सारे तरीके हैं पैसा कमाने के, टेंशन मत लीजिएगा, क्योंकि देखिए चिल रहोगे ना आप तो मज़ा आ जाएगा। अगर आपका दिमाग जब ठंडा ही नहीं है तो आप कोई चीज़ करोगे कैसे? आप ये बताइए। आप अपने जीवन में जब तक शांत नहीं हैं, शांति से अपनी बातें सोच नहीं पा रहे हैं, आप डिप्रेशन में हैं, तो डिप्रेशन में आपको कोई बातें सूझेगी? डिप्रेशन में आपको कोई बात नहीं सूझेगी। इसलिए आपको देखिए क्या करना है कि एकदम चिल रहना है, लिस्ट का वेट करते रहना है, और जहां भी नया मौका मिले वहां पे आपको फॉर्म अप्लाई कर दीजिए आप फटाफट। ये बहुत ज़रूरी है कि आप रुकिए मत, बैठिए मत। अगर आप जीवन में बैठ गए तो बैठने का फिर मतलब क्या निकलेगा? आप बढ़ते रहिए, चलते रहिए, कहीं ना कहीं आपको एक मुकाम मिल जाएगा। तो आशा करता हूं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी हमारी बातें। तो GDS की जो मैं देखिए जेन्युइन जानकारी मैं आपको दे रहा था, जेन्युइन मैं बातें जो भी बताया मैं सब पूरी तरीके से जेन्युइन बताया, मैं फेक बातें नहीं करता, तथ्यों के आधार पर मेरी बातें रही हैं। तो आपको समझ में आया है ना। तो आज की पॉलिटिकल की क्लास मैं नहीं ले पाया साथियों, लेकिन जो भी लोग GDS का ये मेरा देख रहे हैं वीडियो, प्लीज़ पॉलिटिकल अगर आपका इंटरेस्ट है या आपके पढ़ने वाले आपके साथ के कोई हैं तो उनको थोड़ा क्लास शेयर करिएगा ज़रूर। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।